Hello friends, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक एंड आज हम बात करेंगे दो न्यू एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। ये एप्लीकेशन फॉर्म बहुत बड़े नहीं हैं, but science, engineering and agriculture से एप्लीकेशन फॉर्म है। एक मध्य प्रदेश से है एंड एक है आपका महाराष्ट्र से। तो दोनों का बात करेंगे। लास्ट डेट तेरह जून और दूसरे की भी इसी के आसपास है। एंड यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम, इंटरव्यू दोनों पैटर्न अवेलेबल है। तो सभी इन्फॉर्मेशन को ध्यान से देखेंगे, ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं बताएंगे, ब्रीफली डिस्कस करेंगे जिससे कि आपका ज़्यादा समय बर्बाद ना हो। एंड साथ में ये पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की कुछ डिटेल्स हैं। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, इसके अकॉर्डिंग आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये है VNIT nagpur Maharashtra, ठीक है, Visvesvaraya national institute of technology. यहाँ से पीएचडी एडमिशन जुलाई 2023 सेशन का एप्लीकेशन आया है। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस लिंक पर आप आएंगे तो ऊपर एप्लीकेशन फॉर्म जो लिखा है, या इसे आप डॉक्स या पीडीएफ मोड में डाउनलोड करके इसको डुअली फिल्ड करके स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना है, ठीक है। यहाँ पे गाइडलाइंस, रेगुलेशन सब बताया गया है एंड इंपॉर्टेंट डेट्स है, list of coordinator and list of Google form department wise, ठीक है। तो इसको गूगल फॉर्म पे अपलोड करना है डिपार्टमेंट वाइज, वो डिटेल्स सब दी गई हैं। इन्फॉर्मेशन ब्रोशर ये डाउनलोड करके आप पढ़ लीजिएगा। फुल टाइम पार्ट टाइम दोनों मोड में है। हम आपको इंपॉर्टेंट डेट पहले दिखा देते हैं। तो दोस्तों ये उसका इंपॉर्टेंट डेट है। नोटिफिकेशन पंद्रह मई दो हज़ार तेईस को आया है। लास्ट डेट जो है hard copy by speed post या हैंड डिलीवरी के माध्यम से तेरह जून दो हज़ार तेईस तक लास्ट डेट है। गूगल फॉर्म पर ये एप्लीकेशन अपलोड करने की जो लास्ट डेट है वो तेरह जून ही है और लिंक सब वहाँ पर दिया गया था, आपने देखा। और लिस्ट एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट आएगी बीस जून को। रिटन टेस्ट एलिजिबल कैंडिडेट का जो रिटन टेस्ट होगा वो होगा तीन सात दो हज़ार तेईस, मतलब कि तीन जुलाई को। इंटरव्यू शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट के तीन सात मतलब तीन जुलाई से चार जुलाई को ये इंटरव्यू हो जाएगा। उसके बाद प्रोविजनल लिस्ट आएगी सिलेक्टेड कैंडिडेट की सात जुलाई को और पेमेंट फ़ी के साथ रिपोर्टिंग आपका रहेगा सत्रह जुलाई से बाईस जुलाई। फिर ज्वाइनिंग हो जाएगा चौबीस जुलाई से अट्ठाईस जुलाई। तो ये थोड़ा सा स्पीड फास्ट है, प्रो, प्रोसेस जो है वो फास्ट रहेगी। यहाँ पर डिपार्टमेंट रिटन टेस्ट इंटरव्यू कैसे किस डेट में होगा वो बताया गया है, आप इसे देख सकते हैं डिपार्टमेंट वाइज, ठीक है। जैसे कि अप्लाइड मैकेनिक्स का है, architecture and planning, chemical engineering, mathematics, electronics and communication engineering, humanities and social science, chemistry, metal metallurgy and material energy, metallurgy and material engineering, mining engineering, physics, इनका तीन सात दो हज़ार तेईस को रिटन टेस्ट एंड चार सात दो हज़ार तेईस को इंटरव्यू है। उसके बाद है civil engineering, computer science engineering, electrical, mechanical and nano technology V L S I का, ये तीन सात दो हज़ार तेईस का इसका रिटन टेस्ट है। इंटरव्यू चार सात दो हज़ार तेईस को, मतलब कि तीन को आपका रिटन टेस्ट, चार को इंटरव्यू, इस तरह से आपका ये होगा, ठीक है। अभी इसका प्रोस्पेक्टस दिखाते हैं। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन ब्रोश्योर है इसका एंड इसे आप भी डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग। इसमें हम बहुत लंबा ब्रोश्योर है तो सारा कुछ डिटेल आपको नहीं बता पाएंगे। अब यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड उसके साथ डिपार्टमेंट का नाम दिया गया है। इसमें सभी डिपार्टमेंट में गेट या नेट स्कोर भी मांगा गया है साथ में कि नेट या गेट आपका होना चाहिए। जैसे कि हर जगह Engineering से जो डिपार्टमेंट है उसमें गेट मांगा गया है और यहाँ पर सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ, ठीक है। उसके बाद जब आप नीचे आएंगे साइंस वाले में तो यहाँ पर गेट या नेट मांगा गया है, इसमें भी सिक्स पॉइंट सेवन फाइव आपका सी जी पी या सी पी आई होना चाहिए, ठीक है।
उसके बाद ह्यूमैनिटीज़ एंड सोशल साइंस में गेट नेट स्कोर दोनों मांगा गया है और इसमें भी आपका इसी अकॉर्डिंग नेट या गेट के साथ सिक्स पॉइंट सेवन फाइव का मिनिमम फर्स्ट क्लास जो होता है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर एलिजिबिलिटी है। और यहाँ पर सिलेबस भी रिटन एग्जामिनेशन का बताया गया, मतलब सारी चीज़ें बताई गई हैं, आप इसको खुद से पढ़ लीजिएगा जिससे कि आपको पता चल सके कि यहाँ पर कैसे वेटेज है, क्या कुछ डिटेल रहेगी। तो बहुत ही लॉन्ग एप्लीकेशन तो है नहीं, बस आपको हमने बता दिया, आप इसे देख लीजिएगा। हम चलते हैं दूसरे पोर्टल पर, दूसरी यूनिवर्सिटी के पोर्टल पर। तो दूसरा जो पोर्टल है ये है एम पी ऑनलाइन पोर्टल, ये गवर्नमेंट का पोर्टल है M P online dot G O V dot in. इसमें दो एप्लीकेशन होते हैं जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम के लिए पी एच डी के और एम एस सी के। दो जो इसमें यूनिवर्सिटी इंक्लूड होती है वो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर एमपी का एंड राजमाता विजयराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ये ग्वालियर एमपी का, दोनों मध्य प्रदेश की हैं। इनके लिए जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम होता है जेई, उसके लिए एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन अट्ठारह मई को आया था, मतलब अठारह मई से स्टार्ट हो गया है और एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक अवेलेबल हो चुका है। एंड साथ में यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन में पीएचडी डिग्री प्रोग्राम का ये इंफॉर्मेशन ब्रोशर और रूल बुक, मतलब यूजर मैनुअल कैसे आप करेंगे एप्लीकेशन, एंड साथ में जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन तेईस चौबीस का रूल बुक भी है। ठीक है, तो हम आपको रूल बुक दिखाते हैं। यहाँ पर जो ये एप्लीकेशन अवेलेबल हुआ है वो सत्रह पाँच दो हज़ार तेईस से सत्रह जून दो हज़ार तेईस, मतलब सत्रह मई से सत्रह जून तक इसमें एप्लीकेशन आप कर सकते हो एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए। तेईस मई दो हज़ार तेईस से अठारह जून दो हज़ार तेईस तक करेक्शन भी आपका चलता रहेगा। और यहाँ पर issuing information by M P online limited on tax centre admit card related instruction सत्ताईस जून को आएगा। एंड जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वो तीन सात दो हज़ार तेईस मतलब तीन जुलाई को होगा। ऑब्जेक्शन सात जुलाई तक आप कर पाएंगे। रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा तेरह जुलाई को एंड मेरिट लिस्ट जो होगी वो चौबीस जुलाई को आएगी। तो हम इसको यहाँ से आपको ये डिटेल्स रूल बुक में दिखाते हैं। तो दोस्तों ये है रूल बुक। रूल बुक जो अभी हमने आपको बताया, इस रूल बुक में सारी डिटेल्स दी गई हैं, जैसे कि डेट वगैरह तो हमने बता दिया। साथ में फ़ीस यहाँ पर देख लीजिए कि submission of online application form for online entrance examination with rupees six hundred examination fee. ठीक है, तो ये सिक्स हंड्रेड आपका examination with six hundred and examination fee for M P online ये फाइव हंड्रेड। तो इस तरह से ये आपका टोटल एप्लीकेशन फ़ी है। ये आप इसमें M S C and P H D का साथ एप्लीकेशन है। ठीक है, इसमें चाहे आप किसी Agriculture यूनिवर्सिटी, स्टेट Agriculture या सेंट्रल Agriculture से किए हों अपना यू जी पी जी, या आप किसी प्राइवेट Agriculture या अदर यूनिवर्सिटी से किए हों जो आई सी ए आर से अप्रूव्ड हो या मान्यता प्राप्त हो, जिसे आप कह सकते हो, तो ऐसे लोग अप्लाई कर सकते हैं। जो आई सी ए आर या यू जी सी से अप्रूव्ड नहीं है उस पर आप उससे नहीं, ऐसे कोई डिग्री वाले हैं तो नहीं कर सकते। यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है इसको सभी को देना है। यहाँ पर आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई होंगे तो ही आपका एडमिशन हो सकता है। ठीक है, यहाँ पर कहा गया there is no direct nomination या admission to any master degree and PhD degree program without qualifying the entrance examination. ठीक है।
अब यहाँ पर आप अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग एलिजिबिलिटी एंड सब्जेक्ट देख सकते हैं। जैसे कि ये एमएससी के लिए है कि एमएससी में अप्लाई करना है Agriculture में, तो बीएससी एजी आपका होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, ठीक है। तो लेकिन ऐसे ही नीचे जब आप आएंगे तो पीएचडी के लिए भी डिटेल्स दी गई। जैसे PhD in agriculture forestry का है तो इसमें sixty five percent sixty percent होना चाहिए एमएससी एजी में। तो इसी तरह से और नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर सीट बहुत मिलेंगी, लेकिन सिर्फ Agriculture वालों के लिए हमने ये वाला है। जो VIT था हमने जो आपको बताया वो साइंस एंड ह्यूमैनिटीज़ वालों का और साइंस या Engineering वालों का था, इसमें Agriculture वाले ही कर सकते हैं। तो एमपी में Agriculture के अगर Agriculture से कोई पीएचडी करना चाहता है तो उसके लिए बेहतर मौका है, आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। ये गवर्नमेंट पोर्टल के थ्रू एप्लीकेशन होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। जो एग्जामिनेशन होगा वो तीन जुलाई को और टाइम ड्यूरेशन तो दो शिफ्ट में होगा, डेढ़ घंटे का टाइम आपको मिलेगा। और मेजर सब्जेक्ट ग्रुप या फिर राइटिंग आंसर देख सकते हैं। तो online examination shall have one question paper for each of the major subjects containing hundred multiple choice question each with four option. There will no negative marking and candidate will be required to mark the correct answer. University wise available subject and the syllabus of examination are given in the text. Examination city यहाँ पर एमपी में ही रहेगी, जबलपुर, सतना, भोपाल, इंदौर एंड ग्वालियर। तो बाकी डिटेल्स के लिए आप वेबसाइट पर visit करें, ये वेबसाइट का लिंक है, इसको हम डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहे हैं। तो ये दो नोटिफिकेशन थे जिन्हें हमने बहुत ब्रीफली आपको बताया, बहुत डिटेल में हमने नहीं दिया है क्योंकि आप लोग खुद ही देख सकते हो। और ये थोड़ा सा लेंदी था, इसे ज़्यादा डिस्कस करना काफ़ी टाइम लगेगा, जिससे कि आप लोग भी बोर हो जाओगे। जिसको देखना है वो जाके देख सकते हो, ठीक है। Thank you so much. ऐसे ही नोटिफिकेशन और ऑनगोइंग एप्लीकेशन की डिटेल्स आपको यहाँ पर मिलती रहती है, उसके लिए आप लोग अपना प्यार ऐसे ही बनाए रहें।